नमस्कार दोस्तों हमारे स्मार्ट अल्मूनियम चनल में आप लोग का एक बार फिर से स्वागत है दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ पाउना वाई डेड़ के सेक्षन में थ्री ट्रेक विंडो में कैसे मेजरमेंट निकाला जाता है दोस्तों इस टोपिक में मैं वीडियो बना चुका हूं अलरेवगी बडर दोस्तों आप लोग को बहुत ज्यादा कमेंट आता है त्राप ग्लास में topics शार्ण करते हैं में और मृड़ ही इंच करता हूं कितने वीडियो में बलग से यह साहरे तीन करता हूं तो दोस्तों आज की वीडियो में आपको तीनों टोपिक पे बताने वाले हैं किलियर क्यों 3 इंच माइनस होता है क्यों 3.5 इंच माइनस होता है तो दोस्तों इसी टोपिक में आज बात करने वाले हैं वीडियो में आप लाज तक बने रहेंगे आपका सारा कंफूजन दूर हो जाएगा तो दोस्तों चलिए व आपको 18 बाई 40 mm आप देख सकते हैं दोस्तों यह है पाउन बाई डेढ़का सेक्षन जो होता है उसी को दोस्तों हम आपको बताने वाले आपको मैं पहले भी बता चुका हूं दोस्तों यहां पे देख सकते हैं ठी ट्रक का ड्रोइंग में बना दिया हूं इसमें तीन glass हमें रहेगा, तो कितना minus करना पढ़ता है, चवड़ाई में? तो दोस्तों आप देख सकते हैं, 72 हिंच हमारा चवड़ाई है, इसमें हम क्या करेंगे? भाग देना है, कितने का? 3 का? 3 का भाग देने पर हमारा bearing bottom का size आ जाएगा B से हम bearing bottom का size लिगते हैं जो glass में यहां लगता है दोस्तों और यहां पर भी लगता है तो अभी हम आपको इसके बारे में बताएंगे तो हमारा 64 में तीन भाग देंगे तो हमारा bearing bottom का size आ चुका है एक 25-16 दोस्तों हमारा bearing bottom का size आ चुका है आप देख सकते हैं तो दोस्तों ये bearing bottom हमारा कितना लगेगा ये भी मैं आपको बता दे रहा हूं तीन glass आप बना रहे हैं तो simple सा दोस्तों है एक नीचे लगता है एक उपर लगता है एक पल्ले में अगर दो लगता है तो इसी तरीके से तीन पल्ला हुआ तो यहां पर छै लगेगा ठीक है बड़ दोस्तों इसी को हम बोलते हैं एक कई सिंच और अड़ाई सूता इसी को हम बोलते हैं 5-16 तो दोस्तों आप देख सकते हैं यह हमारा bearing button का size हो गया आप हम चलते हैं height में height में आप लोग का बहुत ज़्यादा confusion यह भी दूर कर देता हूं यह हमारा यहां से यहां तक measurement height पूरा full measurement है 48 inch यह अच्छ से height में लिखा हूँ आप लोग देख सकते हैं इसमें से दोस्तों हमको क्या करना है minus करना है हमेशा जितना मैं minus करता हूँ दोस्तों आपको real बता रहा हूँ यह 1.5 inch आपको minus करना है जितना भी आपका measurement रहेगा जैसे यह मेरा 40 यह 43 inch है तो इसमें से हम 1.5 inch minus किये यह हमारा कितना भी measurement रहेगा आपको minus 1.5 inch करना पड़ेगा full measurements में से ठीक है दोस्तों ये measurement हम minus कर दिये तो हमारा size अभी handle और interlock का आ चुका मैं आपे handle और interlock लिख लेता हूँ ये हमारा 46 हाप आ चुका है measurement handle और interlock का ये हमें कितना piece लगेगा यहाँ पे 4 piece interlock लगेगा और 2 piece handle लगेगा ठीक है 4 plus 2 यहाँ पे दोस्तों मैं लिख देता हूँ interlock ये हैं जो जिसके नीचे है वो उतना उतना piece लगेगा दोस्तों आप लोग देख सकते हैं इतना तो आप लोग smart हाई हैं दोस्तों आप लोग का सबसे ज़्यादा confusion ये रहता है अब हम जिसे बताने वाले handle interlock का size हमारा हो गया कितना piece लगेगा मैं ये भी बता दिया अब दोस्तों सबसे बड़ी confusion ये है कि आप लोग चाहते हैं कि glass का size कितने inch minus करके निकाला जाता है तो handle interlock का जो हमारा ये size आया 46 आप इसमें से दोस्तों हमको minus करना है तो यहाँ पर मैं minus 1,2,3 करता हूँ अब ये 3 minus मैं 3,3 क्यों लगाया हूँ minus का इसका भी reason मैं आपको बता रहा हूँ दोस्तों top लगाते हैं ठीक top plus top ठीक है ये अगर हम दोनों top लगाते हैं तो हमें इसमें से minus कितना करना पड़ेगा दोस्तों handle interlock में से 2,5 इंच यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ 2 half दोस्तों ये 2,5 इंच हमें minus करना पड़ेगा ये top लगाते हैं कहाँ पर ये पल्ले में हम जो लगाएंगे दोस्तों अगर नीचे हम top डालते हैं जो top जिसमें हम खाचा मारते हैं उसके बाद उसमें bearing बाना जाता है वो top अगर आप दोनों साइड लगा रहे हैं नीचे हैं और ऊपर भी तो आपको 2,5 इंच माइनस करना पड़ेगा और 3 इंच कब माइनस करना पड़ता है दोस्तों यहाँ पे आप देख टोप पलस बैरिंग बैरिंग बोटम टॉप और बैरिंग बोटम लगाते हैं मतलब यहाँ पे बैरिंग बोटम लगेगा यहाँ पे टॉप लगेगा यह वाला टॉप तो उसके लिए दोस्तों हमें माइनस कितना करना पड़ेगा 3 इंच ठीक है दोस्तों यह आप समझ गया है 3 इंच तब माइनस करना पड़ता है ग्लास का मेजरमेंट निकालने के लिए हंडेल इंटरलोक से माइनस करना है जो उसका मेजरमेंट मैं आपको बतारा है थोड़ा यहाँ पे दोस्तों आप लोग अवजर करना मतलब आप थोड़ा ध्यान से देखना यहाँ पे अगर आपको 3 इंच माइनस करना है तो आपको दोस्तों यहाँ पे बैरिंग बोटम दोनों लगाना पड़ेगा बैरिंग बोटम प्लस बैरिंग बोटम बीबी दोस्तों यहाँ पे हम लिखते हैं और बेरिंग बोटम लगेगा तो साड़े तीन इंच माइनस करना है तो दोस्तों इसमें से आपको माइनस करना है यह जो तीनों है आपको हंडल इंटरलोग से माइनस करना है फुल मेजरमेंट आपका है जैसे 48 इसमें भी आप माइनस करना क्या करना पड़ेगा दोस्तों मैं आप य neo कर दे रहा हूं सी यह ठीट में कर दो सकते हैं ऐसी तरीके से डोगो यह चीज याद रखना है इसमें से ही आपको माइनस अब लगाते हैं च्परत आप जो है बिर्श आप लगाते हैं तो दोस्तों आप लोग समझ गये यहां पर तीन तीर में मार दिया हूं थोड़ा सा आप लोग ध्यान दीजिए गा बस तो दोस्तों आप लोगा confusion दूर हो गया अब हम आपको गलास का measurement निकाल के height का बता देते हैं आप लोग कौन सा section यहां पर टॉप में डालेंगे आप लोग डिसाइड अपने हिसाब से कर लेना बट मैं हमेशा जो है bearing bottom डालता हूं मतलब जो नीचे हम bearing bottom डालते हैं वही चीज़ हम उपर डालते हैं इससे क्या आप देख सकते हैं यह हमारा height का measurement है अभी मैं आपको दोस्तों यहां पर लेख चलता हूं glass का measurement यहां पर देख सकते हैं मैं चौड़ाई के measurement लिख लेता हूं तो दोस्तों आप जैसे जानते हैं यह हमारा bearing bottom का size है तो हम इसमें क्या करेंगे 58 plus करेंगे तो यहां पर हम प्लस भी लगा सकते हैं 58 यहां पर हम प्लस करते हैं 58 प्लस करने के बाद दोस्तों हमारा यहां पर ग्लास का measurement हो जाएगा हां 58 यह आपको प्लस उसे में करना है जो आपका bearing bottom का size आया जैसे 25-16 मेरा आया तो इसमें हम 500 और प्लस करेंगे ठीक है तो हमारा दोस्तों यहां पर 25-16 का measurement हो जाएगा ठीक है यह हमारा चवडाई का measurement हो गया यह height का measurement हो गया तो दोस्तों यहां पर हम 43 लिख लेते हैं तो यह आपका handle interlock का measurement हो गया तो दोस्तों आप लोग समझ गया है अभी आप लोग का सारा confusion में दूर कर दिया आपको दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक से सब्सक्राइब करिए वीडियो में तब तक के लिए जैहिंद स्मार्ट अल्मोनियम चैन